Hello guys, welcome back to my channel. My name is Vishal Singh. Guys आज की वीडियो हम एक phrase सीखने वाले हैं। phrase है guys in broad daylight. इसका मतलब क्या होता है गाइज, चलिए देखते हैं। मतलब आप बोल सकते हैं गाइज दिन दहाड़े में या दिन के उजाले में। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है कि a crime is committed in broad daylight. अगर कोई क्राइम किया जाता है, कब किया जाता है? In broad daylight. You are expressing your surprise, यानी कि आप आश्चर्य व्यक्त कर रहे हैं that it is done during the day, कि यह दिन में किया जाता है, when people can see it, जब लोग इसे देख सकते हैं, रादर देन एट नाइट, यानी कि रात के बजाय। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि दिन दहाड़े में अगर कोई क्राइम किया जाता है या दिन के उजाले में किया जाता है। चलिए इस पे कुछ सेंटेंसेस बनाते हैं और अच्छे से समझते हैं। जैसे गाइस यहाँ पे एक सेंटेंस है कि दिन दहाड़े उसकी हत्या कर दी गई, तब आप कैसे बोलोगे? आप बोलोगे guys he he was killed, he was killed. अब बोलोगे In broad daylight, यानी कि he was killed in broad daylight. कहने का मतलब क्या हुआ कि दिन दहाड़े उसकी हत्या कर दी गई, यानी कि दिन के उजाले में उसकी हत्या कर दी गई या दिन दहाड़े उसकी हत्या कर दी गई। जैसे गाइज नेक्स्ट चलिए देखते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस हमारा है गाइज ट्रेन में दिन दहाड़े एक लड़की पर हमला किया गया, तो आप कैसे बोलोगे? आप बोलोगे a girl, a girl was attacked, a girl was attacked on a train, train में In broad daylight. इसका क्या मतलब है कि गर्ल को ट्रेन में दिन दहाड़े अटैक किया गया। इस तरीके से गाइस आप सेंटेंसेस बनाएंगे। A girl was attacked on a train in broad daylight, यानी कि दिन दहाड़े ट्रेन में एक लड़की पर हमला किया गया। चलिए गाइस अगला सेंटेंस लेते हैं। जैसे कि दिया गया है कि उसने दिन दहाड़े, उसे दिन दहाड़े लूटा गया, तो कैसे बोलोगे गाइस? आप बोलोगे he was looted in broad daylight. क्या बोलोगे आप गाइस? He was, लूटने का इंग्लिश गाइस लूट ही होता है, तो लूट का थर्ड फॉर्म क्या होगा? Looted. He was looted in broad daylight. Passive voice sentence है, उसे दिन दहाड़े लूटा गया। He was looted in broad daylight. आगे देखते हैं गाइस, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है कि वे लोग दिन दहाड़े बैंक में लूटपाट की, यानी कि दिन के दौरान या दिन दहाड़े, तो कैसे बोलोगे आप? They robbed, they robbed the bank, यानी कि वो लोग बैंक को लूटे। They robbed the bank in broad daylight, यानी कि दिन के उजाले में, ब्रॉड डे।
light, या आप बोल सकते हैं गाइज दिन दहाड़े। They rob the bank in broad daylight, वे लोग दिन दहाड़े बैंक में लूटपाट की या दिन के उजाले में लूटपाट की। गाइज अगला सेंटेंस है अपराध को दिन दहाड़े अंजाम दिया गया, यानी कि कोई क्राइम हुआ था उसको कब किया गया? दिन के उजाले में, यानी कि दिन दहाड़े किया गया। तो कैसे बोलोगे आप? The crime, the crime was committed, the crime was committed in broad daylight. इस तरीके से गाइस आप सेंटेंस बनाओगे। The crime was committed in broad daylight, यानी कि अपराध को दिन दहाड़े अंजाम दिया गया। तो गाइस इस तरीके से आप इस स्ट्रक्चर का, इस phrase का यूज कर सकते हैं। यानी कि अगर आप कोई, कोई घटना होती है दिन के, दिन दहाड़े, दिन के उजाले में, तो वहां पे आप In broad daylight का यूज करोगे। जैसा कि यहाँ पे सेंटेंस था कि दिन दहाड़े उसकी हत्या कर दी गई, he was killed in broad daylight. Guys passive voice sentence है। सेकंड था कि ट्रेन में दिन दहाड़े एक लड़की पर हमला किया गया, ये भी गाइस पैसिव वॉइस सेंटेंस है। A girl was attacked on a train in broad daylight, दिन के उजाले में या दिन के दा-, दिन दहाड़े। थर्ड था गाइस उसे दिन दहाड़े लूटा गया। गाइस ये भी पैसिव वॉइस सेंटेंस है, he was looted in broad daylight, दिन के, दिन के उजाले में या दिन दहाड़े। वे लोग दिन दहाड़े बैंक में लूटपाट की। तो गाइस ये एक्टिव वॉइस सेंटेंस है, they rob the bank in broad daylight, अपराध को दिन दहाड़े अंजाम दिया गया। The crime was committed in broad daylight. तो इस तरीके से गाइज आप In broad daylight का यूज करोगे। आई होप आपको ये phrase समझ में आ गया होगा। अगर आपको गाइज वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइज। मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.